ये कहानी है ग्रेटल और हेंसल की, जो कि एक विच हंटर है। मूवी की शुरुआत होती है और हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जो कि काफी डरा हुआ था। वो अपने दो बच्चों को जंगल में एक जगह छोड़ देता है और कहता है कि मेरे आने तक यहाँ से हिलना मत। इन दो बच्चों का नाम होता है ग्रेटल और हेंसल। बच्चे यहाँ थोड़ी देर रुकते हैं पर इन्हें कुछ आवाजें आती है, इसीलिए वो वहाँ से निकलते हैं। थोड़ी दूर जाने के बाद इन्हें एक कैंडी हाउस दिखता है। ये दरवाजा खटखटाते हैं, दरवाजा खुलता है। ये धीरे धीरे अंदर जाते हैं। ये जगह काफी अजीब होती है। तभी उन्हें वहाँ एक काफी डरावनी विच दिखाई देती है। अब हम देखते हैं कि हेंसल को कैद कर लिया गया है। विच उसे कुछ खाने के लिए जबरदस्ती करती है, वो नहीं मानता, इसलिए विच उसे खाने पे मजबूर करती है, इसीलिए वो उसे खाता है। अब विच उसे आग में डालने की कोशिश करती है, पर ग्रेटल विच पे हमला करती है और हेंसल को छुड़ा लेती है और ये दोनों मिलकर विच को जला देते हैं। अब इस घटना को काफी साल बीत चुके थे। हमें एक गांव दिखाया जाता है जहां एक लड़की को पकड़ कर रखा गया था। वहां का शेरिफ उस पे आरोप लगा रहा होता है कि ये एक विच है। ये उसे पानी में डुबोते हैं, पर तभी उस गांव का मेयर वहां आता है और लोगों को बताता है कि बिना किसी सबूत के हम इस लड़की को जलाकर मार नहीं सकते। हमें पता लगाना होगा कि गांव में जिन लोगों की मौत हुई है वो इसी ने की है या इसके पीछे कोई और है। पर शेरिफ सबको बताता है कि ये एक विच है, इसलिए सभी गांव वाले उस विच को जलाने के लिए बोलते हैं। पर तभी हम ग्रेटल और हेंसल को देखते हैं जो कि अब बड़े हो गए थे और वो दोनों ही विच हंटर बन चुके थे। वो शेरिफ को उस लड़की को जलाने के लिए मना करते हैं। हेंसल उस लड़की को चेक करता है कि क्या सच में ये विच है या नहीं। हेंसल बताता है कि ये विच नहीं है, जो बुरी विच होती है उसके दांतों पर और त्वचा पर एक सड़न सी होती है, इसीलिए वो उसे छोड़ देते हैं। ग्रेटल बताती है कि हमें यहाँ मेयर ने बुलाया है, हमें पता है कि यहाँ काफी बच्चे गायब हुए हैं और काफी लोग मारे गए हैं, किसी निर्दोष को मारना अच्छी बात नहीं है। पर गांव वाले बोलते हैं कि तुम लोग यहाँ से चले जाओ वरना मुसीबत बढ़ जाएगी। पर हेंसल कहता है कि हो सकता है कि शायद तुम सबके बच्चे अभी भी जिंदा हो, इसलिए हम इस गांव का नुकसान नहीं होने देंगे। अब सब गांव वाले वहाँ से चले जाते हैं और वो लड़की भी वहाँ से चली जाती है। ये देखकर शेरिफ काफी गुस्सा होता है और ग्रेटल को गाली देता है, इसीलिए ग्रेटल उसकी नाक तोड़ देती है। शेरिफ के लोग ग्रेटल को मारना चाहते थे पर हेंसल उन्हें वार्निंग देता है। अब हेंसल और ग्रेटल मेयर के साथ वहाँ से निकल जाते हैं। मेयर ने इन्हें बताया था कि इस जंगल में एक अजीब सी कुटिया है जहाँ लोग जाने से डरते हैं, हो सकता है कि वहाँ विच का कोई सुराग मिले, इसलिए ग्रेटल उस कुटिया में जाती है और यहाँ उसे काफी डरावनी विच दिखती है। विच उसे देखकर भागती है पर ग्रेटल उस पे अपने बाण से हमला करती है। बाण से बचने के लिए विच कुटिया से बाहर निकलती है और काफी तेजी से भागती है, पर यहाँ हेंसल ने एक ट्रैप लगाया था जिससे वो नीचे गिर जाती है। हेंसल उस पे हमला करता है पर वो वहाँ से भागती है। हेंसल उसका पीछा करता है, विच उस पे हमला करती है पर हेंसल बचते हुए आगे बढ़ता है। विच काफी तेजी से भाग रही थी।
ग्रेटल भी वहाँ आ चुकी थी, पर विच उसे नीचे गिरा देती है। यहाँ इन तीनों में काफी लड़ाई होती है। विच इन दोनों पे भारी पड़ रही थी। अब विच वहाँ से भागती है, पर ग्रेटल उसे पकड़ लेती है और झाड़ पे उल्टा टांग देती है। विच अब पकड़ी जा चुकी थी। अब सीन शिफ्ट होता है और हम मेयर को देखते हैं। हैंसल और ग्रेटल बताते हैं कि हमें उस विच से बच्चों की जानकारी तो नहीं मिली, पर एक मैप मिला है जिसमें ब्लड मून के बारे में बताया गया था। ये कई साल में एक बार होता है और विच इस दिन अपनी शक्ति जागृत करती है और बहुत पावरफुल बन जाती है। आज से तीन दिन बाद ये रात आने वाली है और बच्चों का गायब होना इसी रात से कनेक्टेड है। यहाँ मेयर हैंसल को एडवांस देता है और कहता है कि आधा पैसा बच्चों के आने के बाद मिलेगा। यहाँ हम जैक्सन नाम के एक आदमी को देखते हैं जिसे जंगल की पूरी जानकारी थी। ये उन्हें जंगल में ले जाने वाला था, पर ग्रेटल बोलती है कि रात में विच की ताकत दो गुना बढ़ जाती है, इसलिए हमें सुबह जाना चाहिए। दूसरी तरफ हम शेरिफ और उसके साथियों को देखते हैं। शेरिफ हर किसी को पैसे देता है ताकि वो बच्चों को ढूंढ कर ला सके, पर वो सभी लोग रात में जाने से मना करते हैं, पर शेरिफ उन्हें एक्स्ट्रा पैसा देता है, इसलिए ये सब रात में जंगल की तरफ निकलते हैं ताकि विच को मारा जा सके और बच्चों को वापस लाया जा सके। अब ये जंगल के बीच पहुँचते हैं और यहाँ थोड़ा रेस्ट करते हैं और खाना भी खाते हैं, पर तभी ये सभी लोग एक औरत को वहाँ देखते हैं। वो इन सभी लोगों से पूछती है कि इतनी रात को तुम यहाँ क्या कर रहे हो। एक आदमी बताता है कि गांव से कुछ बच्चे गायब हो गए हैं और हम उन्हें ढूंढने आए हैं, पर वो कहती है कि यहाँ कोई बच्चे नहीं है बल्कि मौत है। ये एक विच थी। वो उन पे हमला कर देती है और एक एक करके उन्हें मारती है। उसे देखकर बाकी लोग वहाँ से भागते हैं, पर वहाँ से निकल पाना उनके लिए संभव नहीं था। वो सब एक एक करके मारे जाते हैं। विच बोलती है कि यहाँ आकर तुमने काफी बड़ी गलती कर दी। अब सीन शिफ्ट होता है और हम हैंसल और ग्रेटल को देखते हैं। ग्रेटल कहती है कि एक पिता और उसके तीन बच्चों पे विच का हमला हुआ, पर विच ने सिर्फ एक बच्चे को ही चुरा लिया। ये चीज काफी अजीब लग रही है, पर हैंसल इसे इग्नोर करता है। यहाँ हम ब्रायन नाम के एक आदमी को देखते हैं जिसने हैंसल और ग्रेटल के बारे में काफी सुन रखा था और विच पकड़ने वाली सारी कहानियाँ उसने एक बुक में संजोए रखी थी। वो उनसे पूछता है कि तुमने इतनी सारी विच को मारा है, पर वो तुम्हें क्यों नहीं मार सकती, पर वो इस पे कुछ नहीं कहते। तभी वहाँ एक आदमी आता है जो शेरिफ द्वारा जंगल में भेजा गया था। वो बताता है कि विच ने सभी लोगों को मार डाला है और यहाँ उसकी बॉडी में ब्लास्ट हो जाता है। अब हम उसी विच को देखते हैं जो केव में आई थी। यहाँ सभी बच्चों को कैद करके रखा गया था। यहाँ सभी विच एक बच्ची को कुछ खिला रही होती है और उसे मार देती है। सभी विच बच्चों का खून पीती थी जिससे आग का इन पे कोई असर नहीं हो, पर ये आग से ज्यादा समय बच नहीं सकते थे। ओल्ड विच कहती है कि एक दिन हमारी कोशिश कामयाब होगी और हम अमर हो जाएंगे। सुबह होती है और हम हैंसल को देखते हैं जो अपने लिए कुछ कपड़े खरीद रहा था। यहाँ वो लड़की भी आती है जिसे लोग विच समझते थे। इसका नाम मीना होता है। मीना उसे शुक्रिया कहती है क्योंकि ग्रेटल ने उसकी जान बचाई थी। हैंसल को यहाँ कुछ होने लगता है, वो बताता है कि बचपन में एक डायन ने मुझे काफी कैंडी खिलाई थी, तब से मुझे कुछ होने लगता है और इसीलिए मुझे डायबिटीज का इंजेक्शन लेना जरूरी है और अगर मैं ना लूँ तो मैं मर जाऊंगा। यहाँ मीना और हैंसल में दोस्ती हो जाती है। हैंसल वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ हम एक विच को देखते हैं जिसे एक बच्चे के चिल्लाने की आवाज आती है, इसीलिए वो उस दिशा में बढ़ती है और उस बच्चे तक पहुँचती है। पर ये एक पुतला था और यहाँ एक टेप रिकॉर्डर बज रहा था। इनफैक्ट हैंसल और ग्रेटल का ये एक प्लान था ताकि विच को पकड़ा जा सके। ये उसे पकड़ लेते हैं। जैक्सन भी वहाँ होता है पर विच इन पे हमला कर देती है। यहाँ इन सब में काफी लड़ाई होती है। विच जैक्सन को घायल कर देती है और वहाँ से भागती है। हैंसल और ग्रेटल भी उसका पीछा करते हैं पर ये विच काफी ताकतवर थी। वो ग्रेटल पे हमला करती है और वहाँ से भागती है। हैंसल भी उसके पीछे होता है पर एक जगह ये दोनों उसे पकड़ लेते हैं। पर इससे पहले विच इन पे हमला करे, जैक्सन विच को बेहोश कर देता है और उसे शेरिफ के कैद खाने में लेकर आते हैं। हैंसल विच से उसके प्लान के बारे में पूछता है पर वो कुछ नहीं बताती बल्कि अजीब बिहेवियर करती है, इसलिए हैंसल उसे काफी मारता है। वो फिर से उसे पूछता है कि बच्चे कहाँ हैं और तुम उनके साथ क्या करने वाली हो, पर वो कुछ नहीं बोलती। तभी ग्रेटल को याद आता है कि अब तक इस गांव से टोटल 11 बच्चे उठाए गए हैं, 6 लड़कियां और 5 लड़के, और जल्द ही ब्लड मून की रात भी आने वाली है। मतलब इन्हें टोटल 12 बच्चों का ब्लड चाहिए था जो कि अलग अलग महीनों में जन्मे हो। 11 बच्चे विच ले गई थी, मतलब वो एक बच्चा जो इस महीने में जन्मा हो उसे लेने वो जरूर आएगी। विच बोलती है कि तुमने काफी देर कर दी, ओल्ड विच बच्चे को ले जाएगी। हैंसल जल्दी से शेरिफ के पास जाता है और सभी डॉक्यूमेंट चेक करता है। उसे पता चलता है कि कौन सी लड़की इस महीने में जन्मी थी। वो शेरिफ से उसका एड्रेस पूछता है। दूसरी तरफ हम ओल्ड विच को देखते हैं जो गांव में आ चुकी थी। वो गांव पे हमला करती है और उस घर में पहुंचती है जहां वो लड़की थी। उस छोटी बच्ची का भाई अपने बहन को बचाने की कोशिश करता है पर वह उसे मार देती है और उस लड़की को लेकर वहां से निकलती है। यहाँ हम विच के सेवक को भी देखते हैं जो काफी बिग था। वो बच्ची को कैद कर लेता है। अब विच वहाँ से निकलती है ताकि वो अपने साथी को बचा सके जिसे हैंसल ने पकड़ा था। वो कैद खाने तक पहुँचती है पर यहाँ ग्रेटल और जैक्सन होते हैं। यहाँ विच अपने असली रूप में आती है। ग्रेटल और जैक्सन उस पे हमला करते हैं पर वो काफी फास्ट होती है। वो जैक्सन पे हमला करती है और उसे ऊपर से नीचे फेंक देती है। यहाँ विच और ग्रेटल में काफी लड़ाई होती है पर विच काफी ताकतवर थी। जैक्सन विच को शूट करता है पर इसका उस पे कोई असर नहीं होता। यहाँ विच जैक्सन को मार देती है। यहाँ ब्रायन भी आ चुका था। वो ग्रेटल को वहाँ से लेकर जाता है। ओल्ड विच अपनी साथी को वहाँ से छुड़ा लेती है। दूसरी तरफ हम हैंसल को देखते हैं जो उस बच्ची को बचाना चाहता है पर एक विच उस पे हमला कर देती है। यहाँ इन दोनों में काफी लड़ाई होती है। विच वहाँ से भागती है। हैंसल भी उसके पीछे जाता है पर विच उसे नीचे गिरा देती है। सुबह होती है।
यहाँ सब कुछ तबाह हो चुका था। शेरिफ लोगों को बताता है कि ये सब इस मेयर की वजह से हुआ है। अगर वो हैंसल और ग्रेटल को यहाँ नहीं लाता तो विच हमारे गांव को तबाह नहीं करती। मेयर सभी लोगों को समझाने की कोशिश करता है, पर शेरिफ उसे गोली मार देता है। अब हम ब्रायन को देखते हैं जो ग्रेटल को अपने घर लाया था। ग्रेटल को होश आता है। ब्रायन उसे बताता है कि विच बच्ची को ले गई है और उसने पूरे गांव को तबाह कर दिया है। शेरिफ ने इन सब का जिम्मेदार तुम भाई बहन को ठहराया है, इसलिए इस गांव में तुम्हारा रहना सुरक्षित नहीं है और मैंने तुम्हारे भाई को विच का पीछा करते हुए देखा है, शायद वो अब जंगल में होगा। ब्रायन उससे पूछता है कि मैंने सुना है कि तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हें बचपन में छोड़ दिया था, क्या ये सच है? ग्रेटल बोलती है कि पता नहीं उन्होंने ऐसा क्यों किया। दूसरी तरफ हम हैंसल को देखते हैं जो कि पेड़ से लटका हुआ था। मीना भी वहाँ आती है और उसे मदद के लिए बोलती है, पर वो पेड़ से नीचे गिर जाता है। मीना उसकी मदद करती है, वो उसे नदी के किनारे ले आती है और उसके जख्मों को साफ करती है। हैंसल बताता है कि एक बार मेरा सामना पानी के डायन से हुआ था, वो पानी में भी रह सकती थी, पर मैंने उसे खत्म कर दिया। दूसरी तरफ हम ग्रेटल को देखते हैं जो अपने भाई को ढूंढने जंगल में आई थी, पर तभी कुछ लोग उस पर हमला कर देते हैं। ये शेरिफ के गुंडे थे। शेरिफ ग्रेटल को काफी मारता है क्योंकि उसने शेरिफ की नाक तोड़ी थी और गांव में जो तबाही हुई उसका उसे बदला लेना था। शेरिफ ग्रेटल को काफी बुरी तरह से मार रहा होता है, वो उसे मार देना चाहता था, पर तभी बिग डीमन वहाँ आ जाता है और एक एक करके वो सभी लोगों को मार देता है। अब वो शेरिफ के पास जाता है और उसे अपने पैर से कुचल देता है। अब वो ग्रेटल को अपने साथ एक झरने के पास ले जाता है और उसके जख्मों को साफ करता है। ग्रेटल उसे देखकर काफी डर चुकी थी, पर वो डीमन उसे पानी पिलाता है। ग्रेटल समझ चुकी थी कि ये मुझे बचाना चाहता है। वो उसे पूछती है कि तुम कौन हो? वो बताता है मैं विच का सेवक हूँ और वहाँ से चला जाता है। अब हम हैंसल को देखते हैं जो गांव की तरफ लौट रहा था। तभी उसे वहाँ एक कुटिया दिखती है। वो उस कुटिया में जाता है जहाँ उसे ग्रेटल मिलती है। ये जब उस घर को गौर से देखते हैं तो इन्हें पता चलता है कि ये इन्हीं का घर है, इनका बचपन यहीं बीता था। तभी हम ओल्ड विच को देखते हैं जो वहाँ पहुँच चुकी थी। वो बताती है कि तुम्हारा ही घर है, तुम्हारे पापा एक किसान थे, पर उन्हें एक व्हाइट विच से प्यार हो गया और उन दोनों ने शादी कर ली। वो दोनों अपने फैमिली के साथ काफी खुश थे और वो समय आया जब ब्लड मून की रात थी और सभी विच एक तांत्रिक क्रिया कर रही थी। ये ऐसी क्रिया थी जिसके कामयाब होने पर विच को आग से कोई खतरा नहीं था और इस क्रिया के लिए हमें व्हाइट विच का हार्ट चाहिए था, पर तुम्हारी माँ बहुत पावरफुल थी, इसलिए हमने गांव में अफवाह फैला दी कि वो एक विच है। ये सुनकर तुम्हारी माँ ने तुम्हारे पापा को तुम दोनों को जंगल में कहीं ले जाकर छुपाने के लिए कहा था। तुम्हारी माँ व्हाइट विच थी, इसीलिए वो अपना जादू इंसानों पे नहीं चलाती थी। गांव वालों ने उसे पकड़ लिया जब तुम्हारे पापा वापस आए तो लोगों ने उन्हें फांसी में चढ़ा दिया। एक तरफ तुम्हारी माँ जल रही थी और दूसरी तरफ तुम्हारे पापा फांसी पे झूल रहे थे, पर तुम्हारी माँ के साथ उसका हार्ट भी जल गया और वो ब्लड मून की रात खत्म हो गई। वो तुम दोनों को बचाने के लिए मर गए और तुम जिंदगी भर उनसे नफरत करते रहे। वो ये भी बताती है कि ब्लड मून की रात को हर दिशा से बहुत सारी विच आएगी जो अमर होने के लिए तांत्रिक क्रिया में हिस्सा लेगी। ये सुनकर हैंसल को काफी गुस्सा आता है और वो उस पर हमला करता है। ये विच काफी पावरफुल थी। वो हैंसल को घायल कर देती है और ग्रेटल को अपने साथ ले जाती है। सुबह होती है, मीना वहाँ आती है और इसका इलाज करती है। वो पूछता है कि मेरे घाव कैसे भर गए। वह समझ चुका था कि मीना भी एक विच है, पर वो बताती है कि मैं एक अच्छी विच हूँ और तुम्हारे बहन को वो घने जंगल में पहाड़ियों के बीच ले गए हैं। हैंसल वहाँ जाना चाहता था, पर मीना बोलती है कि वहाँ काफी सारी विच आने वाली है और वो तुम्हें मार देगी। मुझे एक मैजिकल बुक मिली है जिसकी मदद से हम उनसे लड़ सकते हैं। अब हैंसल मीना को लेकर उस जगह जाता है जहाँ उसने सारे हथियार रखे थे। यहाँ ब्रायन भी होता है। मीना उस मैजिकल बुक के मंत्रों को पढ़ती है और उन शक्तियों से बोतल के पानी को अभिमंत्रित करती है। अब वो उस पानी को सारे हथियार पे डाल देती है। अब ये सब वहाँ से निकलते हैं। दूसरी तरफ हम ग्रेटल को देखते हैं जिसे कैद कर कर रखा गया था। यहाँ और भी बच्चे थे। यहाँ हम बिग डीमन को भी देखते हैं जिसका नाम एडवर्ड था। ग्रेटल उससे मदद मांगती है, पर तभी एक विच वहाँ आ जाती है और उससे बच्चों को लाने को बोलती है। इधर हम हैंसल और बाकी लोगों को देखते हैं जिन्होंने जंगल में विच के लिए ट्रैप लगाया था। इधर पहाड़ी पे आयोजन शुरू हो चुका था। ग्रेटल और बच्चों को वहाँ लाया जाता है। काफी सारी विचेस भी वहाँ आ चुकी थी। हैंसल और मीना भी उस पहाड़ी पे पहुँच चुके थे। वो कहता है कि मैं नीचे जा रहा हूँ और जब कहूँ तब तुम हमला कर देना। हैंसल वहाँ आता है और ग्रेटल और बच्चों को छोड़ने बोलता है, पर ओल्ड विच सबको बताती है कि ये घोस्ट हंटर है और इसने काफी सारी विच को मारा है। तभी एक विच उसे मारने आगे बढ़ती है, पर हैंसल मांत्रिक हथियार से उसे शूट करता है जिससे वो मर जाती है। और इधर मीना भी ऊपर से सभी विच पे हमला करती है जिससे सभी विच मरने लगती है। यहाँ वो काफी विचेस को मार देती है। हैंसल भी सभी विच को मारना शुरू करता है। इधर मीना की बुलेट भी खत्म हो चुकी थी। एक विच सभी बच्चों को बलि देने के लिए ले जाती है और ओल्ड विच ग्रेटल पे हमला करती है, पर एडवर्ड उसे बचा लेता है। विच एडवर्ड को पहाड़ी से नीचे फेंक देती है। ग्रेटल भी आजाद हो चुकी थी। यहाँ ग्रेटल और विच में काफी लड़ाई होती है। विच ग्रेटल को मारने ही वाली थी कि सुबह हो जाती है, इसलिए विच वहाँ से भागती है। यहाँ ये सब लोग सभी विच को मार देते हैं। दूसरी तरफ हम ओल्ड विच को देखते हैं जो जंगल से भाग रही थी। यहाँ और भी विच भाग रही होती है, पर यहाँ ट्रैप लगाया हुआ होता है जिससे विच मारी जाती है। ये ओल्ड विच देख लेती है और समझ जाती है कि यहाँ ट्रैप है, इसलिए वो रास्ता चेंज कर देती है। पर यहाँ ब्रायन घात लगाए बैठा हुआ था, वो विच को शूट करता है। हैंसल और मीना भी वहाँ पहुँच चुके थे, पर विच वहाँ नहीं थी। दूसरी तरफ हम ग्रेटल को देखते हैं जो पहाड़ी के नीचे एडवर्ड को ढूंढने आई थी। वो बेहोश पड़ा था। ग्रेटल उसे होश में लाती है। इधर हैंसल विच को ढूंढते हुए कैंडी हाउस तक आता है, पर तभी विच मीना पे हमला करती है और ब्रायन को बंदी बना लेती है। हैंसल उस पे हमला करता है, पर वो काफी ताकतवर थी, वो उसे घायल कर देती है। अब वो उसे मारने ही वाली थी कि मीना उस पे हमला कर देती है, पर ओल्ड विच मीना को पकड़ लेती है और उसे मार देती है। ये देखकर हैंसल को काफी गुस्सा आता है और वो ओल्ड विच को शूट करता है। मीना मर रही होती है। वह हैंसल को बताती है कि वो उससे बहुत प्यार करती थी और वह मर जाती है। हैंसल अब कैंडी हाउस में जाता है और विच के साथ काफी लड़ता है। ग्रेटल भी यहाँ आ चुकी थी। अब ये दोनों मिलकर उससे लड़ाई करते हैं। यहाँ इन तीनों में काफी लड़ाई होती है। हैंसल विच को एक संकल से बांध देता है और उसे काफी मारता है, पर काफी समय से हैंसल ने इंजेक्शन नहीं लिया था, इसीलिए वो नीचे गिर जाता है। ग्रेटल उसे जल्दी से डायबिटीज का इंजेक्शन देती है। अब यहाँ फिर से इन तीनों में लड़ाई होती है और विच मारी जाती है। अब ये उस विच को पूरे गांव के सामने जला देते हैं और अपने पैसे लेकर वहाँ से चले जाते हैं। अब ये अपने अगले मिशन के लिए निकलते हैं। ब्रायन और एडवर्ड इनके साथ होते हैं और यहाँ ये मूवी खत्म होती है। दोस्तों प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।